तो कहानी के स्टार्ट में एक छोटी बच्ची के बारे में बताया जाता है कि एक दिन उसकी दादी ने उसे रेड वेलवेट से बनी एक राइडिंग हुड दिया, जो उस पर बहुत अच्छा लगता था, इसीलिए हमेशा वो उसे पहन कर रखती थी, जिस वजह से लोग उसे Little Red Riding Hood बुलाने लगे, क्योंकि ये नाम थोड़ा बड़ा है, इसीलिए हम केवल रेड हुड कहेंगे। तो समय बीतता गया और अब रेड हुड एक जवान और सुंदर लड़की में बदल चुकी थी, जो दिल में कई सारे उम्मीदें लिए दुनिया घूमने की एडवेंचर पर निकली है। रेड हुड एक सुंदर जंगल से गुजरते हुए स्पेन हाइगन की ओर जा रही थी कि तभी सामने जादूगरनी बाबरा प्रकट होती है, बट रेड हुड उसे नजरअंदाज करके आगे बढ़ जाती है, जो बाबरा को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, इसीलिए उसका रास्ता रोक कर कहती है कि तुम अपने इस बेकार से जूते में स्पेन हाइगन नहीं जा सकती, क्योंकि वो यहाँ से बहुत दूर है, इसीलिए मैं तुम्हें अपने जादू से नए जूते दे सकती हूँ। और जबरदस्ती उसके जूते पर जादू कर देती है, पर जूते नए होने के बजाय और भी गंदा हो जाता है, क्योंकि बारबरा को जूते वाली जादू नहीं आती थी। रेड हुड जूते को साफ करने लगती है कि तभी उसकी जूते पानी में बह जाती है। इसके बाद रेड हुड नंगे पांव वहां से आगे बढ़ने लगती है। वहीं कुछ दूर जाने पर उसे एक लड़की दिखाई देती है जो उसकी ही जूते पहनी हुई थी। रेड हुड उस लड़की के पास जाकर कहती है कि वो मेरे जूते हैं। इस पर लड़की रेड हुड को उसके जूते वापस कर देती है और रेड हुड के पूछने पर वो अपना नाम cinderella बताती है, जो काफी उदास लग रही थी क्योंकि आज उसका कबूतर मर गया था। लेकिन तभी रेड हुड को cinderella के पास्ट की कुछ विजन दिख जाते हैं, जो रेड हुड की एक स्पेशल पावर थी, जिससे रेड हुड cinderella के बारे में बताने लगती है कि उसकी एक सौतेली माँ और दो बहनें हैं जो उसे परेशान करती है। अपने बारे में जानकर cinderella हैरान हो जाती है और रोते हुए बताती है जहाँ बदसूरत लोगों के लिए कोई जगह नहीं है, बल्कि बदसूरत होना ही पाप है। और cinderella के घर को देखते हैं जहाँ उसकी सौतेली माँ और दो बहनें एन और मार्को होती है, जो cinderella से नौकरों की तरह काम करवा रही थी। यहाँ हमें पता लगता है कि आज रात महल में एक डांस पार्टी है, जिसमें राजकुमार अपने लिए एक राजकुमारी को चुनेंगे। cinderella भी उस पार्टी में आना चाहती थी क्योंकि वो भी राजकुमार को पसंद करती है, बट उसकी माँ और बहनें उसे बदसूरत कहकर डांट देती है। उसकी माँ को यकीन होता है कि आज राजकुमार उसकी बेटी एन को ही चुनेंगे, क्योंकि एन के लिए वो दुनिया के सबसे अच्छे हेयर ड्रेसर को लाएंगी। वहीं cinderella की कबूतर मार्को का गिरा हुआ खाना खाने लगती है, जो मार्को को बिल्कुल भी पसंद नहीं आता, इसीलिए कबूतर को बदसूरत बताकर मार देती है। ये सब जानकर रेड हुड को अजीब लगता है कि ये कैसा देश है जहाँ पर जीवों को इसलिए मार दिया जाता है क्योंकि वो बदसूरत है। रेड हुड पूछती है कि मान लो तुम डांस पार्टी में चली गई, बट तुमने कभी राजकुमार से बात तक नहीं की, फिर भी उनकी पत्नी बनना चाहती हो। इस पर cinderella मुस्कुराते हुए बताती है कि उसने सुना है राजकुमार अच्छे दिल के इंसान है, और उन्होंने तो राजनीति भी पढ़ी है, इसीलिए जब वो राजा बनेंगे तब हमारा देश और भी अच्छा और खुशहाल हो जाएगा। इस पर रेड हुड उसे डांस पार्टी में चलने को कहती है, बट cinderella की कपड़े बहुत गंदे थे और उसकी बहन ने तो उसके जूते भी फेंक दिए थे, जिस वजह से रासबेरी लाते टाइम उसके पैर में बहुत सारा खरोच लग गया था। तभी बारबरा की एंट्री होती है। वो पूछती है, क्या तुम्हें डांस पर जाने वाली ड्रेस चाहिए? इस पर रेड हुड कहती है, वो तुम्हारे बस की बात नहीं, क्योंकि बारबरा ऑलरेडी उसके जूते को खराब कर चुकी थी। लेकिन तभी बारबरा अपनी जादू से cinderella को एक खूबसूरत परी की तरह चमका देती है। ये देखकर रेड हुड भी उस पर जादू करने को कहती है, क्योंकि वो दुनिया घूमने के सफर पर निकली है तो इस खूबसूरत महल को देखे बिना कैसे जा सकती है। बारबरा उस पर भी जादू करके खूबसूरत बना देती है, लेकिन अभी भी एक चीज की कमी थी, बारबरा को जूते वाली जादू आती ही नहीं थी। लेकिन तभी एक और जादूगरनी की एंट्री होती है जिसका नाम टेकला था। वो बताती है कि उसका जादू बारबरा के जादू से बेहतर है, क्योंकि बारबरा की जादू आधी रात तक ही रहती है, जबकि मेरी 24 आवर्स। और कहती है कि वो उनके जूते को कांच के सैंडल में बदल देगी। लेकिन यहाँ एक दिक्कत थी कि cinderella के पास जूते ही नहीं थे। इस पर रेड हुड बारबरा को बहला फुसलाकर उसकी जूते cinderella को दिलवा देती है, जिसके बाद टेस्ला अपने जादू से दोनों के जूते को कांच के सैंडल में बदल देती है। साथ ही इंस्ट्रक्शन भी देती है कि ये सैंडल उसी को फिट होंगे जो इसे सबसे पहले पहनेगी, इसीलिए बिल्कुल भी गलती मत करना। अब महल तक जाने के लिए एक घोड़ा गाड़ी चाहिए था, इसीलिए बाबरा एक चूहे को इंसान में बदल देती है जिसका नाम पॉल द माउस था। उसे महल के बारे में सब कुछ पता होता है। उसके बाद दो चूहे और एक कद्दू को घोड़ा गाड़ी में बदल देती है, जिसे पॉल ड्राइव करके महल की ओर जाने लगते हैं। रास्ते में इन लोगों को महल के क्लॉक टावर का बेल सुनाई देता है, जिससे पता लगता है कि जादू को खत्म होने में केवल छह घंटे ही बचे हैं। तभी अचानक घोड़ा गाड़ी से कुछ टकरा जाती है, जिससे पॉल बहुत घबरा जाता है, क्योंकि उसने किसी को टक्कर मार दी थी, जिसकी वजह से वो मर चुका था। cinderella बताती है कि ये तो दुनिया के सबसे अच्छे हेयर ड्रेसर मिस्टर हांस है। तभी रेड हुड को मिस्टर हांस के पास्ट की कुछ विजन दिख जाती है, इसीलिए हांस के बॉडी को चेक करके बताती है कि मिस्टर हांस की मौत पहले ही हो चुकी थी, पर किसी ने इसके बॉडी को यहाँ लाकर रख दिया ताकि ये एक एक्सीडेंट लगे, क्योंकि इन लोगों को बिना किसी ट्रबल के डांस पार्टी में जाना था। इसीलिए मिस्टर हांस के बॉडी को पत्तों से छुपा देती है, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। दूसरी तरफ पहरेदार एक लड़की को महल में जाने से रोक रहा था क्योंकि वो बदसूरत थी। तभी रेडहुड और cinderella भी अपने घोड़ा गाड़ी से वहां पहुंच जाते हैं। दोनों इतने सुंदर लग रहे थे कि पहरेदार देखते ही रह जाते हैं। महल में सभी डांस कर रहे होते हैं। cinderella इतनी सुंदर लग रही थी कि सभी उसे ही घूर रहे थे, क्योंकि उसकी सौतेली माँ और बहन एन भी वहां पर थी। इसीलिए cinderella घबराकर रेड हुड के पीछे छुप जाती है। पर cinderella बहुत अलग लग रही थी, इसीलिए वो लोग उसे पहचान नहीं पाते। वहीं पता लगता है कि cinderella की दूसरी बहन मार्को पार्टी में नहीं आई थी। उसके मॉम को लगता है कि वो जरूर कहीं कुछ खा रही होगी, क्योंकि उसे खाना बहुत पसंद है। तभी एन अपने मॉम से पूछती है कि वो छोटे बालों में कैसी लग रही है, क्योंकि एक अफवाह फैली हुई थी कि राजकुमार को छोटे बालों वाली लड़की बहुत पसंद है।
इसीलिए एन ने भी अपने बाल छोटे करवा लिए। मॉम बताती है, तुम बहुत अच्छी लग रही हो, क्योंकि तुम्हारे बाल दुनिया के सबसे अच्छे हेयर ड्रेसर मिस्टर हांस ने काटे हैं। तभी इस राज्य का राजा महाराज बॉवेल और राजकुमार गिलबर्ट की एंट्री होती है। महाराज बताते हैं कि आज की जश्न में राजकुमार अपने लिए राजकुमारी को ढूँढने की कोशिश करेंगे। वहीं एन बहुत घबरा रही थी, क्योंकि उसे लग रहा था कि राजकुमार उसे ही चुनेंगे, लेकिन राजकुमार उसके सामने से निकल जाता है और आखिर में खरी cinderella से डांस के लिए पूछता है। इसके बाद सभी डांस करने लगते हैं, लेकिन तभी एक सिपाही भागता हुआ आता है, जिसके वजह से जश्न को रोक दिया जाता है। महाराज बताते हैं कि कुछ देर पहले जंगल में उसके वफादार हेयर ड्रेसर मिस्टर हांस की लाश मिली है। उसे किसी ने मारकर पत्तों से छिपा दिया था। उसके माथे पर घोड़े की खुर का निशान था और सर के पीछे पत्थर का, इसीलिए जश्न में आए सभी के घोड़े गाड़ी को चेक करने का ऑर्डर देता है, क्योंकि जिस भी गाड़ी पर खून होगा वही मिस्टर हांस का कातिल होगा। इस पर cinderella घबरा जाती है, पर रेड हुड उसे चुप रहने को कहती है, क्योंकि पॉल ने घोड़ा गाड़ी से खून साफ कर दिया था। वहीं बाहर पहरेदार गाड़ियों को चेक कर रहे थे, जिसका फायदा उठाकर एक बदसूरत लड़की महल में घुस जाती है। इसके बाद हमें पता लगता है कि जादू खत्म होने में सिर्फ एक घंटा ही बाकी है। तभी सिपाही आकर बताता है कि उन्हें किसी भी घोड़ा गाड़ी पर खून का निशान नहीं मिला, मतलब इनमें से कोई भी कातिल नहीं है, जिससे सभी राहत की सांस लेते हैं। लेकिन फिर डॉक्टर के जांच को बताया जाता है कि उसके सिर के पीछे का निशान घोड़ा गाड़ी के निशान से काफी पहले की है और सैनिकों को मिस्टर हांस के घर में खून से सना एक पत्थर का टुकड़ा मिलता है, जिससे साफ होता है कि हांस का खून उसके घर में ही हुआ था, लगभग एक से तीन बजे के बीच। तभी लॉर्ड चैम्बरलिन कहते हैं कि जांच में इन्हें मिस्टर हांस के घर से कुछ अजीब चीजें भी मिली, जैसे कि लड़कियों के बाल, वो भी रिबन लगा हुआ। रिबन को देखकर cinderella पहचान लेती है कि ये तो उसकी बहन एन की बाल है, जिसे अपने लंबे बाल से बहुत प्यार था। चैम्बरलिन को लगता है मिस्टर हांस ने गलती से इन लंबे बालों को काट दिया होगा, जिससे गुस्सा होकर किसी लड़की ने मिस्टर हांस को मार दिया। इस पर महाराज सभी छोटे बालों वाली लड़की को बुलाते हैं, जिनमें एन भी थी। चैम्बरलिन कहते हैं इन्हीं पांचों में से कोई एक कातिल है, लेकिन तभी रेड हुड महाराज से इजाजत लेकर इन्वेस्टिगेशन में एंट्री लेती है और कहती है कि चैम्बरलिन ने जो भी कहा वो गलत है, क्योंकि इन सभी बालों में एक बात कॉमन है, सभी में रिबन लगी हुई है। इसका मतलब जब लड़की तैयार थी तब उनके बालों को काटा गया, पर उसने ऐसा क्यों किया ये तो जिसके बाल कटे हैं वही बता सकती है। इसीलिए एन से उसके बालों को काटने का टाइम पूछती है। इस पर एन कहती है कि दस बजे वो तैयार होकर मिस्टर हांस के घर गई थी। वो काफी खुश लग रही थी क्योंकि वो दुनिया की सबसे अच्छे हेयर ड्रेसर से बाल सेट करवाने वाली थी। पर मिस्टर हांस का रवैया अचानक से बदल गया और जबरदस्ती उसके बाल काट दिए। यहाँ पता लगता है कि मिस्टर हांस ने ही वो अफवाह फैलाई थी कि राजकुमार को छोटे बालों वाली लड़की अच्छी लगती है। तभी राजकुमार मिस्टर हांस का सीक्रेट बताता है कि असल में मिस्टर हांस को किसी भी लड़की की खूबसूरत बाल देखना पसंद नहीं था जिसे उसने नहीं संवारा हो, इसीलिए वो उनके बालों को जबरदस्ती काट दिया करता था। इस पर एन डरते हुए बताती है कि आज दोपहर में वो राजकुमार से मिलने आई थी, बट मिल नहीं पाई, क्योंकि राजकुमार के रूम से उसके और मिस्टर हांस के लड़ने की आवाज़ आ रही थी, जहां राजकुमार बहुत गुस्से में लग रहे थे, इसीलिए वो वहां से भाग गई। इस पर सभी को राजकुमार पर शक होता है, पर राजकुमार अपने बचाव में कहता है मिस्टर हांस उसे ब्लैकमेल कर रहे थे, क्योंकि आज से एक साल पहले उसने ही महाराज के ताज को तोड़ा था। ये सुनकर महाराज और भी गुस्सा हो जाते हैं। तभी हमें पता लगता है कि राजकुमार रेमी नाम के एक लड़की से प्यार करता था, जो कि एक नौकरानी थी। उन्होंने अपने प्यार के बारे में महाराज को भी बताया, लेकिन उसके बाद से रेमी गायब हो गई। इस पर राजकुमार को लगा कि महाराज ने ही उसे गायब करवाया होगा, इसीलिए गुस्से में आकर महाराज के ताज को तोड़ दिया। इस पर दोनों बाप बेटे में बहस होने लगती है। दरअसल कहानी का डायरेक्शन बदल गया था, इसीलिए रेड हुड कहानी को ट्रैक पर लाती है। फिर राजकुमार आगे बताते हैं कि मिस्टर हांस ने उसे धमकी दी थी कि शाही आईना शाम तक उसके घर पहुंच जानी चाहिए, लेकिन राजकुमार ने ऐसा नहीं किया। इस पर महाराज को लगता है कि ताज के राज को छुपाने के लिए राजकुमार ने ही मिस्टर हांस को मार दिया होगा, क्योंकि डांस के प्रैक्टिस के दौरान एक से तीन बजे के बीच वो महल में भी नहीं था। तो राजकुमार कहता है कि एक से तीन बजे के बीच वो सैर के लिए पहाड़ियों पर गया हुआ था, लेकिन इस बात का कोई भी सबूत नहीं था, क्योंकि किसी ने भी उसे जाते हुए नहीं देखा था। इसीलिए महाराज उसे अरेस्ट करवा देते हैं। लेकिन तभी वो बदसूरत लड़की जो चुपके से महल में घुस आई थी, राजकुमार के लिए गवाही देती है कि उसने राजकुमार को सैर करते हुए देखा था, क्योंकि वो वहीं जंगल के एक गुफा में रहती है। लेकिन वो एक बदसूरत और गरीब लड़की थी, इसीलिए उसके गवाह को एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा था। तभी रेड हुड कांटे का एक टुकड़ा दिखाकर कहती है कि ये कांटा जंगल के रास्तों में पाए जाते हैं, जो उसे राजकुमार के कपड़े में मिला। इसका मतलब राजकुमार सच में सैर पर गया था। रेड हुड के एक्सप्लेनेशन पर महाराज को यकीन हो जाता है, इसीलिए राजकुमार को छोड़ दिया जाता है। इसके बाद महाराज सभी को जाने को कह देते हैं। तभी रात के बारह बजने में पाँच मिनट बचे थे, इसीलिए दोनों जल्दी जल्दी गाड़ी की ओर बढ़ने लगते हैं। उसी दौरान cinderella की एक सैंडल वहीं छूट जाती है, क्योंकि बारह बजते ही जादू खत्म हो जाएगी, जिससे ये लोग पकड़े जाएंगे, इसीलिए सैंडल को वहीं छोड़कर भाग जाते हैं। वहीं राजकुमार को सैंडल के अलावा cinderella के बारे में कुछ भी पता नहीं होता है। इधर जैसे ही बारह बजती है, बाबरा की जादू खत्म हो जाती है और सभी अपने असली रूप में आ जाते हैं, क्योंकि आधी रात हो चुकी थी। इसीलिए cinderella रेड हुड को अपने घर ले आती है। थोड़ी देर बाद रेड हुड को बाहर से कुछ आवाज सुनाई देता है, जिसका पीछा करते हुए रेड हुड जंगल में चली जाती है, जहां उसे cinderella की बहन मार्को मिलती है। वो बहुत घबराई हुई थी क्योंकि सिपाही उसके पीछे पड़े थे, इसीलिए रेड हुड से मदद करने को कहती है और बताती है कि उसने मिस्टर हांस का खून कर दिया है। फिर रेड हुड के कहने पर वो डिटेल में बताने लगती है कि हांस ने एक चिट्ठी लिखकर चार बजे मुझे अपने घर पर बुलाया था ताकि डांस के लिए मेरी बाल काट सके, लेकिन जब मैं उसके घर पहुंची तो किसी ने पीछे से मेरे सर पर हमला कर दिया, जिससे मैं बेहोश हो गई और जब होश आया तो मिस्टर हांस की लाश मेरे सामने पड़ी थी।
और मेरे हाथ में खून से सना एक पत्थर था। इसका मतलब मैंने ही मिस्टर हांस को मारा होगा। उसके बाद मुझे लगा कि लाश को ठिकाने लगाना चाहिए, इसीलिए मिस्टर हांस के लाश को लेकर जंगल में चली गई और सड़क के किनारे गाड़ी का वेट करने लगी। फिर तभी एक अजीब सा घोड़ा गाड़ी आते हुए दिखा, जिसके सामने लाश फेंक कर वहाँ से भाग गई। इसके बाद की कहानी तो हमें पता ही है। इस पर रेड हुड मार्को को अरेस्ट करवा देती है। इसके लिए चैम्बरलिन रेड हुड का शुक्रिया अदा करता है, लेकिन रेड हुड कहती है कि वो भी असली कातिल नहीं है, क्योंकि वो थोड़ा अकड़ू है, इसीलिए सबक सिखाने के लिए पकड़वाया। वहीं पर रेड हुड को मार्को के कपड़े से कांच के सैंडल का एक टुकड़ा मिलता है। उसके बाद रेड हुड चैम्बरलिन के साथ मिस्टर हांस के घर जाती है, जहां फर्श पर खून के छींटे पड़े थे, जो एक साल पुरानी थी। इस पर रेड हुड कुछ सोचते हुए सैंडल के टुकड़े को देखने लगती है, जिसमें उसे पास्ट की कुछ विजन दिख जाती है, जिससे वो समझ जाती है कि असली खूनी कौन है, इसीलिए चैम्बरलिन को मदद करने को कहती है। उसके बाद अगले दिन cinderella कपड़े सुखा रही थी, वहीं पर उसकी एक पैर का सैंडल भी रखा था। तभी राजकुमार सिपाहियों के साथ वहां आ जाते हैं। चैम्बरलिन बताते हैं कि राजकुमार कांच के सैंडल वाली लड़की को ढूंढ रहे हैं और ये सैंडल उसी को फिट होगी जो इसे पहली बार पहनेगी, इसीलिए cinderella को सैंडल पहनने को देता है जो उसके पैर में पूरी तरह से फिट हो जाती है, क्योंकि ये सैंडल उसी की थी। ये देखकर राजकुमार बहुत खुश हो जाते हैं और उसे अरेस्ट करवा देता है। cinderella को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि तभी रेड हुड आकर cinderella के पैरों में लगे जख्म के बारे में पूछती है। cinderella कहती है, कल ही तो बताया था कि रासबेरी लाते टाइम कांटे लग गए थे। इस पर रेड हुड कहती है, बस करो, तुम्हें तो झूठ बोलना भी नहीं आता। मिस्टर हांस का कातिल तुम ही हो, क्योंकि जब मैं तुमसे पहली बार मिली तो कुछ अजीब लगा, इसीलिए मैं तुम्हारे साथ डांस पर गई। इस पर cinderella कहती है कि मैं भला मिस्टर हांस को क्यों मारूंगी। इस पर रेड हुड कहानी को सुलझाते हुए आगे बताती है, तुम खूबसूरत हो और ये बात मिस्टर हांस अच्छे से जानता था, इसीलिए उसके मन में तुम्हारी बाल काटने की इच्छा जग गई और तुम्हें खूबसूरत बनाने का लालच देकर अपने घर ले गया, जहां जबरदस्ती तुम्हारी बाल काटना चाहा, इसीलिए तुमने उसके सर पर पत्थर मार दिया, जिससे वो वहीं पर मर गए। इसके बाद अपने आप को बचाने के लिए अपनी बहन मार्को को मिस्टर हांस की तरफ से एक चिट्ठी लिखी और जब वो आई तो उसे भी तुमने पीछे से हमला करके बेहोश कर दिया और खून वाली पत्थर उसके हाथ में रख दिया ताकि सभी को लगे कि मार्को ने ही मिस्टर हांस को मारा है। cinderella से एक गलती हो गई थी, मार्को को जिस सैंडल से मारा था उसका एक टुकड़ा मार्को के कपड़े में रह गया था। इस पर cinderella ये सब रेड हुड की बनाई हुई एक कहानी बताती है, क्योंकि उसके सैंडल उसके पास ही था जो बिल्कुल ठीक था। इस पर रेड हुड कहती है कि ये टुकड़ा इस सैंडल का नहीं बल्कि दूसरे सैंडल की है, जिसे तुमने अपने कबूतर के साथ दफना दिया था ताकि किसी को पता ना लगे। तभी चैम्बरलिन वो सैंडल भी दिखाता है। अब cinderella पूरी तरह से फंस चुकी थी, लेकिन फिर भी मानने को तैयार नहीं थी, इसीलिए रेड हुड फाइनल राउंड के लिए मिस टेकला को बुलाती है। मिस टेकला बताती है कि उसने उसे पहले भी एक जोड़ी सैंडल दिया था, लेकिन दूसरी बार बाबरा के जादू के वजह से वो उसे पहचान नहीं पाई थी। लेकिन अभी भी cinderella अपने आप को बचाने की कोशिश कर रही थी कि तभी मिस टेकला की पहले वाली सैंडल का जादू खत्म हो जाती है।
जिससे कांच का सैंडल पुराने जूते में बदल जाता है, जो cinderella की ही थी, जिससे कंफर्म हो जाता है कि cinderella ने ही मिस्टर हांस का खून किया है। इसीलिए सिपाही उन्हें लेकर चले जाते हैं। इसके बाद राजकुमार रेड हुड को शुक्रिया कहता है, लेकिन अभी तक केस पूरी तरह से सुलझा नहीं था। इसीलिए रेड हुड बताती है कि जब वो जांच करने मिस्टर हांस के घर गई थी, फर्श पर उसे खून के छींटे दिखे जो एक साल पुरानी थी और राजकुमार की गर्लफ्रेंड भी उसी टाइम गायब हुई थी। दरअसल मिस्टर हांस ने जबरदस्ती रेमी के बाल काटना चाहा, जिस दौरान रेमी के चेहरे पर सीजर का एक निशान लग गया। इसीलिए रेमी ने अपने आप को गायब कर लिया और तभी चैम्बरलिन उस बदसूरत लड़की को लेकर आता है जिसने राजकुमार के लिए गवाही दी थी, जो और कोई नहीं रेमी ही थी। रेमी को देखकर राजकुमार बहुत खुश हो जाते हैं, लेकिन रेमी अभी भी बात करने से कतरा रही थी क्योंकि वो अपने आप को बदसूरत मानने लगी थी। इस पर रेडहुड उसे समझाकर मना लेती है और इस तरह से राजकुमार का खोया हुआ प्यार मिल जाता है। उसके बाद रेडहुड अलविदा लेकर अपने आगे की सफर पर निकल पड़ती है। इसी के साथ ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इसी तरह के और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को विजिट करना ना भूलें। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.